तो स्वागत है दोस्तों Pokemon Adventure red chapter के एक नए एपिसोड में। तो लास्ट एपिसोड में ग्रीन को टीम रॉकेट ने पकड़ लिया था और इस एपिसोड में हमें उसे बचाने जाना था। तो चलो चलते हैं। तो टीम रॉकेट फैले होंगे इस केव में। हेलो, आपसे तो लड़ना ही पड़ेगा। फ़ेज़ टू काम कर रहा है। फ़ेज़ टू तुम्हारा है क्या? मुझे पकड़ना? लग तो यही रहा है। यहाँ पानी में एक पोकेबॉल पड़ा हुआ है तो मैं जल्दी जाके इसे ले लेता हूँ। बिग पर्ल। मेरे बॉम्फर को वाटरफॉल आता है तो क्या मैं इसके ऊपर जा सकता हूँ? नहीं जा सकता। शायद मैं कोई एक और बैच के बाद वो जा पाऊँगा मैं। और कितने बैच बाकी है? मुझे दो बैच मिल चुके हैं, एक किसी से और एक और किससे? नेवल आइलैंड पे। क्या नाम था उसका? क्या नाम था उस जिम लीडर का? अब यहाँ पे सीरियस हो जाना चाहिए हमें, बिल्कुल सीरियस हो जाना चाहिए हमें। उस जिम लीडर का क्या नाम था? डैन, डैनी शायद, हाँ। फुल रिस्टोर मिला हमें। बहुत दिनों के बाद ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो मैं तो नाम ही भूल गया सबका। तो यहाँ क्या है? यहाँ एक और पोकेबॉल है, टी एम नाइन्टी फोर। हमें एक टी एम नाइन्टी फोर मिला, पर पता नहीं क्या है, नाम लिखना चाहिए कौन सा अटैक मिला। यहाँ एक और ग्रंट खड़ा हुआ है, तो डॉज करने का ट्राई। अरे यार, तुम हो वो बच्चे जिसे हमें एलिमिनेट करना है। नहीं पाया तो एलिमिनेट। मेरे पीछे क्यों पड़े हो यार सब लोग? तो यहाँ पे बहुत ही अजीब सा रास्ता है। ये तुम हो, तुम माइकन आइलैंड की जिम लीडर हो। ये नहीं हो सकता, मैंने तुम्हें गिरते हुए देखा था, तुम कैसे बची? तुमने मुझे झांसा दिया। बहुत समय बाद मिल रहे हैं रेड। ग्रीन कहाँ पर है? मेरा फ्रेंड अभी तक ज़िंदा है, यही जानो अब तक के लिए। आह ग्रीन, तुम कहाँ हो? यहाँ से बाहर निकलो, ये एक ट्रैप है, मतलब जाल है। आह यहाँ से बाहर निकलो, यहाँ से बाहर निकलो। तुमने उसके साथ क्या किया? हमने उसको एक बहुत ही बड़ा डोज दिया है एक पॉइजन का, कैक्टरन्स पॉइजन, इसलिए उसको प्रॉब्लम हो रही है। तुम तो अब तुम मुझसे ज़बान चला रहे हो, ये कुछ भी सॉल्व नहीं करेगा। तुम्हारे फ्रेंड को बस एक एंटीडोट चाहिए जो मेरे पास है, वरना वो मरेगा। यहाँ वापस आओ। आह तो मुझे शायद इसके पीछे जाना चाहिए। वो एंटीडोट कहाँ है? रिलैक्स, ये रहा वो एंटीडोट। हमें एंटीडोट दे दिया इसने। तुम बस ये एंटीडोट मुझे देने वाली हो? सरप्राइज़ मत हो, मैं कोई इडियट नहीं हूँ। मैं जानती हूँ मैं तुमसे लड़ नहीं सकती। तुम झूठ बोल रही हो, ये एक ट्रैप है। आह जल्दी से जाओ, उसे बचाओ। हम्म चलो हमने एंटीडोट दे दिया ग्रीन को। हाँ ग्रीन को क्या हुआ ये? अपने दोस्त के ऊपर गुस्सा मत होना, ये वो नहीं है जो तुम समझ रहे हो। ये है, ये एक है शेप शिफ्टर, मुझे मतलब नहीं पता इसका। मैंने अपने डील का काम कर दिया, क्या अब मैं जा सकता हूँ?
ब्रावो, तुमने काफ़ी अच्छा किया। बहुत अच्छा काम किया, अब तुम जा सकते हो। तुम लोग कौन हो? हा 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 हाँ मैं पोकेमॉन असो नेट। ये पोकेमॉन एसोसिएशन बोलने वाला था। हम टीम रॉकेट के मेंबर्स हैं। तुम खुश हो जियोरॉन? नहीं, तुम झूठ बोल रहे हो मुझसे। जियोरॉन, मुझे इसका मुंह बंद करने दो। आह ओ किसी, देखो तुम जिंदा हो। मैं यहाँ पे और देर नहीं रह सकती, मैं यहाँ से जा रही हूँ। तो जाओ। हाँ, ये बहुत नच्चड़ी है। ग्रीन कहाँ पर है? अब तक वो मर चुका होगा। हमने उसे डुबा दिया और उसकी बॉडी अब जा रही है शार्पीडो के पास में। और अब हम हम उसे ज़िंदा रखना चाहते थे, पर वो बहुत ही रिफ्यूज़ कर रहा था कि हमसे कोऑपरेट करने के लिए, इसलिए हमने उसके साथ ऐसा किया। नहीं, ठीक है नेट, अब बहुत हो चुका। उस पर नरमी दिखा रहे हो बूढ़े आदमी। ये भी चला गया, अब इसे तो मैं अकेला हरा दूंगा। क्या मैं बस मजाक कर रहा था? ठीक है, मैं उसे अपने आप हरा दूंगा। हरा के देखो। साइथर स्लैश आ गया ग्रीन। क्या तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हें सचमुच ऐसा लगता है कि मैं मरूंगा, वो भी तुम जैसे लोगों के हाथों? ये मेरी बेइज्जती है कि तुमने ये सोचा भी कि तुम मुझे मार सकते हो। ग्रीन, तुम ठीक हो? काफ़ी अच्छा किया तुमने। मैं जानता हूँ, चलो अब इसे यहाँ से जल्दी से भगा देते हैं। रेड, आबरा टेलीपोर्ट। वो भाग गया, हमें भी यहाँ से जाना चाहिए। तो चलो चलते हैं। मुझे बचाने के लिए thanks green. और मुझे तुम्हें एक और बात बतानी थी। जब टीम रॉकेट ने मुझ पर अटैक किया तो ब्लू वहीं पर थी, पर उसने मुझे बिल्कुल मदद नहीं की। हाँ, उसे किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व होना पसंद नहीं है। तुम्हें तो अब तक उसे जान लेना चाहिए था। नहीं, उसने मुझे मदद नहीं की, बल्कि उसने मुझे सैबोटाज किया। ऐसा? तुम घिर चुके हो बच्चे। ये रही ब्लू और वो पॉलीगॉन, ये पॉलीगॉन, पॉलीगॉन डिसेबल। आह, मैं हिल नहीं पा रहा। आह, ब्लू। मुझे उस पर बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं है अब से। और मैं शर्त लगाता हूँ तुमने भी कुछ अजीब सा नोटिस किया होगा। जब भी हम टीम रॉकेट से लड़ रहे होते हैं तभी वो कुछ कर देती है। हाँ, और मुझे पता है कि एनिमी हमारा कौन है असली वाला। The Pokemon association from the board of directors. तुम जानते हो? हाँ, मैंने खुद थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन की अपनी जर्नी में। एक क्रिमिनल सिंडिकेट है जो वर्क कर रहा है एक बड़े से एसोसिएशन के साथ, और गवर्नमेंट भी इसमें मिली हुई है। हमारे पास दो एनिमी हैं और ब्राउन भी उसके साथ मिला हुआ है। और ये बात हम जानते हैं क्योंकि उसे लगता है कि हमने ग्रे को मारा, मतलब मैंने। ठीक है, अब मुझे यहाँ से जाना होगा, पर हम दोनों को एक क्लोज कांटेक्ट रखना होगा एक दूसरे के साथ, क्योंकि यहाँ से चीज़ें बहुत कॉम्प्लिकेटेड होने वाली हैं। तो ग्रीन भैया तो चले गए। End of the great plan chapter. तो मुझे यहाँ से बाहर निकलना है।
तो जल्दी से बाहर निकलते हैं। ये इतने सारे लोगों से लड़ना है मुझे। Team rocket, brown, Pokemon association, फिर गवर्नमेंट। इतने सारे लोगों को मुझसे क्या प्रॉब्लम है? मैंने बस एक टीम रॉकेट को ही तो ख़त्म किया है। तो मुझे एक और बात बतानी थी, शायद आपको पीछे से थोड़ी आवाज़ आ रही होगी तो प्लीज़ आप उसे बस इग्नोर कीजिए। हे, तुमने अच्छे से सनस्क्रीन नहीं लगाई है। मैं उसे अच्छे से स्प्रेड कर देती हूँ, मतलब वही कहने का मतलब था। तो अगर आपको पीछे से आवाज़ आ रही है तो आप प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिए, क्योंकि मेरे आसपास के पड़ोसी के बच्चे बिल्कुल भी कोऑपरेट नहीं करते हैं। तो आगे है मैंडेरियन आइलैंड और नीचे है मरकॉट आइलैंड, मर्सकॉट आइलैंड। तो हमें ऊपर जाना है, गारंटीड। तो अब हमें लेक के टेल, लेक टेल लेवल 55 का, पर मुझे नहीं पकड़ना है क्योंकि वाटर पोकेमॉन कुछ ज़्यादा ही हो गया मेरे पास। तो यहाँ से शायद मेरे को वो पोकेबॉल लेना है। नीचे जो था यहाँ पर क्या मिला, टी एम सिक्सटी, पर मुझे पता नहीं क्या है वो। इनको नाम लिखना चाहिए यार, हर चीज़ अब मैं ही बताऊँगा इन लोगों को। अब कौन सा पोकेमॉन आया? फिर से एक लेकटेल, लैकटेल है कि ये लेकटेल है, नाम थोड़ा अजीब है। लेवल 55, पर मैं भाग नहीं पाया। पर ऐसा क्यों, मेरी मर्ज़ी मैं जाऊँ या ना जाऊँ। एक लेक टेल एक टर्टल मुझे रोक रहा है। चलो अब हम भाग गए। अब यहाँ से जल्दी से देखते हैं हमें कहाँ जाना है। तो यहाँ क्या है, मैंडेरियन आइलैंड। हे सुनो, तुम्हारी शक्ल को देख के लगता है तुम्हें कुछ भी नहीं पता है। तुम शायद पहली बार आए हो मैंडेरियन आइलैंड पे। वेल हाँ, मैं यहाँ पे कोई जिम ढूँढने आया हूँ। तो अब तुम बिल्कुल सही जगह पे आए हो, यहाँ पे कोई भी जिम नहीं है। तो ये सही जगह कैसे हुई? तो मैं कैसे एक सही जगह पे आया हूँ जब यहाँ कोई जिम नहीं है? हाँ हाँ, मैं बस मजाक कर रहा हूँ। यहाँ पर कोई भी जिम नहीं है, पर ट्रोविटा आइलैंड में एक जिम है और तुम्हें वहाँ पे एक ही तरीके से जा सकते हो, मैंडेरियन आइलैंड के फेरी से। ठीक है। ओ ओ ओ ओ, ये काफ़ी सिंपल नहीं है। तुम देख सकते हो हर शॉप और ट्रांसपोर्टिंग सिस्टम बंद है क्योंकि अभी एक annual royal princess and prince festival चल रहा है। Royal princess and prince festival? Yup, ये टूर्नामेंट होता है बॉयज़ और गर्ल्स के लिए, और इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए तुम्हें अपने पार्टनर के साथ पार्टिसिपेट करना होगा। तभी तुम इसमें, तुम्हें बहुत सारी एक्टिविटीज़ में पार्ट लेना होगा और जीतना होगा और तुम्हें प्राइज़ मिलेगा। तो मुझे शायद इसमें अब पार्ट लेना है। वो शायद मिस्टी है, है ना? मिस्टी है ना वो? मिस्टी। हम्म, हाँ हाँ हाँ, मुझे मत कहना कि तुम यहाँ पे आई हो princess and prince festival attend करना है। बिल्कुल, मैं बिल्कुल करने आई हूँ क्योंकि मैं हूँ फ्लावर सेरुलियन सिटी की। हाँ, मैं वही सोच रहा था। ओह, तुम बिल्कुल भी नहीं बदले पिछली बार की तरह, तुम अभी भी वही हो जो थे। हा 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 हा। हाँ, वैसे तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई। ब्रॉक और अरिका भी इस आइलैंड पे है, उनसे हाय कहो। किधर है? एड्रेस तो बता के जा। एक सेकंड, क्या वो पिंक है? हाँ, क्या वो भी अटेंड करने आई है ये फेस्टिवल? तो अब शायद मुझे भी इस फेस्टिवल में पार्ट लेना है, पर किधर है एंट्रेंस? यहाँ पे डिलिया क्या कर रही है? मिसेस कैचम, रेड, क्या तुमने ऐश को देखा है कहीं पर? नहीं। क्या वो इधर है? हाँ, मैंने उसे थोड़ी देर पहले देखा था, पर वो पता नहीं कहाँ चला गया। मिलेगा तो बता दूंगा। ये भी वही कह रहा है, मिलेगा तो बता दूंगा। Thank you red. तो डिलिया तो चली गई। तो यहाँ पे है क्या? यहाँ पे तो कोई भी नहीं है। ये एक सेकंड, एक सेकंड, वो ग्रीन है ना? ये ग्रीन है ना? अगर मेरा अंदाज़ा सही है तो वो ग्रीन है, तो चलो ग्रीन से जाके बात करते हैं। ग्रीन, तू मेरे को जहाँ तक याद है तू टीम रॉकेट को इन्वेस्टिगेट करने जा रहा था। मैं तुम्हें बताऊंगा अगर मुझे यहाँ पे कुछ सस्पिशियस दिखेगा, मतलब अजीब, शक करने जैसा। तो हेलो नर्स जो है, क्या आप लेंगी फेस्टिवल में पार्ट मेरे साथ? क्योंकि मेरे पास कोई पार्टनर नहीं है और आपसे अच्छा पार्टनर तो कोई मिल ही नहीं सकता जहाँ तक मुझे पता है। तो मैं किसे बनाऊँ पार्टनर? सॉरी, पर अभी हम यहाँ पे सेट कर रहे हैं प्रिंसेस और prince festival के लिए। तुम इसमें पार्ट ले सकते हो, पर थोड़ी देर के लिए बाद, और जाओ एक पार्टनर ढूंढ लो। मिस्टी भी नहीं दिख रही, वरना उसे पार्टनर बना लेता। कहाँ चली गई वो? तो यहाँ कोई रहता है? हेलो अंकल, मुझे बिल्कुल नहीं पसंद कि ये मेरे को पढ़ने ही नहीं दिया। कोई बात नहीं, तो यहाँ से जाते हैं। यहाँ पे एक मार्ट है और यहाँ हेलो, पर यहाँ पे तो कोई भी नहीं था। दो बच्चे थे और बच्चे से क्या बात करना। यहाँ पे एक पोकेबॉल पड़ा है, ये एक फेक पोकेबॉल है। और आप अंकल? हाँ, कोई भी मेरे झांसे में नहीं फंस रहा, कैसे फंसेगा? और यहाँ हेलो, हटो, अरे हटो। चलो यहाँ पे मिला हमको T M one zero nine या वन हंड्रेड नाइन। ये रही ब्लू, पर इसने शायद हम्म, रेड। हाँ हाँ, अब तुम कौन सी ट्रिक कर रही हो? तुमने ग्रीन को फंसाया। मैं कोई ट्रिक नहीं कर रही, मैं यहाँ आई हूँ अटेंड करने प्रिंसेस और prince festival, ऑब्वियसली। पर किसके साथ? ग्रीन के साथ। पर ग्रीन तो आएगा नहीं इसके साथ, क्योंकि ग्रीन चिढ़ा हुआ है। काफ़ी समय हो चुका है हमने बैटल नहीं की, चलो एक बैटल करते हैं। तो चलो इससे बैटल करते हैं। एक सेकंड, इसके सारे पोकेमॉन कहाँ गए? एक सेकंड, इसके पॉलीगॉन कब पकड़ा? कुछ गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ है भैया। ये पॉलीगॉन कुछ कर रहा है, पर क्या कर रहा है मुझे नहीं समझ आ रहा। और ब्लू का ब्लास्टोइस कहाँ चला गया? क्लिफेरी और जिगलीपफ।
कुछ तो गड़बड़ है, ये पॉलीगॉन का कुछ चक्कर है। लॉक ऑन, इसने यूज़ किया लॉक ऑन। क्योंकि मैंने अब तक ये गेम खेली नहीं है एक बार भी, इसके लिए मुझे पता नहीं है कि क्या होने वाला है, वरना मैं आपको बता देता। पर स्पॉयलर्स देना अच्छी बात भी नहीं होती है। तो मैं जल्दी से इसे हराऊं और ये हार जाएगा। अब मैं जीत गया, पॉलीगॉन फेंटेड, मैं जीत गया, ब्लू हार गई। पर ये ब्लू नहीं है मुझे लगता है। ये तुम्हारे ब्लास्टोइस और जिगलीपफ को क्या हुआ? और तुमने एक पॉलीगॉन कब पकड़ा? हम्म, रेड, मुझे एक प्रिंस है इस फेस्टिवल के लिए, क्या तुम मेरे पार्टनर बनोगे? ठीक है, थैंक यू रेड। कुछ तो गड़बड़ है। पिंक, पिंक ऊपर क्या कर रही है? ये ब्लू मुझे असली ब्लू नहीं लग रही, क्योंकि इसके एक्सप्रेशंस भी काफ़ी वियर्ड लग रहे हैं मेरे को। क्योंकि ब्लू थोड़ा हंसती है और वो ही ही करती है, और ये तो कुछ भी नहीं कर रही। मैंडेरियन आइलैंड साउथ सेक्टर, तो यहाँ कौन है? कोई भी नहीं है यहाँ पे। पेड़ पौधे, ये रहा ब्रॉक। हेलो ब्रॉक। हे, हम काफ़ी समय से मिले नहीं, तुम यहाँ पे अटेंड करने आए हो फेस्टिवल, है ना? तो फिर गुड लक। गुड लक तुझे भी। हेलो, मैंने तुम्हें फ्रेंड को देखा था ब्लू को। मैंने भी देखा। हेलो, मैंने तुम्हारे फ्रेंड को देखा था ब्लू को। और नीचे क्या है? नीचे कुछ भी नहीं है। मिस्टी, क्या तुमने सबसे बात की यहाँ पर? बिल्कुल की, ऐसा मुझे लगता है। तो अब कौन सा पोकेमॉन आया है? एक एकेंस, ओ लेवल 51 का, पर मुझे नहीं पकड़ना है एक एकेंस। तो जल्दी से, मुझे नहीं पता कि यहाँ पे ये प्रिंसेस और prince festival को क्यों इतना बढ़ावा दिया जाता है। मुझे लगता है ये स्टूपिड है और सिर्फ अपना टाइम बर्बाद करता है। क्यों, पार्टनर नहीं मिला कोई? हाँ, मुझे पार्ट लेना था प्रिंसेस और prince festival में, पर मेरा कोई पार्टनर नहीं है, इसलिए मुझे फेस्टिवल बिल्कुल नहीं पसंद। हाँ, दुख दर्द है बहुत इस दुनिया में। सही है, पर मिल जाएगा, चिंता मत कीजिए, कोई पार्टनर आपको भी मिल जाएगा। एक कॉटोनी, मुझे भी कोई पार्टनर नहीं मिला अब तक, क्या करें? मुझे माफ़ करना बच्चे, पर यह फेरी सर्विस अभी बंद है कुछ समय के लिए, प्रिंस और प्रिंसेस फेस्टिवल के लिए। मैं तो आपको इनवाइट करने आया था मेरी पार्टनर बनने के लिए। नर्स जॉय ने तो मुंह पे ना कह दिया मुझको। तो किसे बनाऊं? हाय, मेरा नाम है गर्ली। क्या तुम्हें लगता है the wanted काफ़ी अच्छा है the one direction से? पर यह है क्या? हाय, मेरा नाम है फीमेल और तुम्हें लगता है वन डायरेक्शन बहुत ही अच्छा है the wanted से? ये शायद कोई मूवी का नाम है। दोनों लड़ रहे हैं, कौन सा अच्छा है, the wanted की वन डायरेक्शन? ब्लू, ब्लू, तुम इतनी जल्दी कपड़े चेंज करके कैसे आ गई, और कितनी जल्दी? मैंने अपना मन बदल लिया है, मुझे अब तुम्हें अपना प्रिंस नहीं बनाना। क्या? क्यों? मेरे को कोई और मिल चुका है। अच्छा, टाटा। पर मुझे पार्ट लेना था।
मुझे माफ़ करना, पर मैं जानती हूँ तुम समझ जाओगे। एक सेकंड, इसके एक्सप्रेशन चेंज थे। मतलब ये असली ब्लू थी तो वो कौन थी? अगर ये असली है तो वो कौन थी? शायद ये नकली है तो ये असली है। ये तो अभी भी यहीं पर है तो वो कौन थी? Thank you red. ये भी अब तक यहीं thank you ही बोल रही है। क्या हो रहा है यहाँ पे? मेरा सारा चकरा रहा है सही में। ब्लू ने अभी मुझे कहा कि उसे मेरा पार्टनर नहीं बनना। हेलो, मैं यहाँ पे अटेंड करने आई हूँ प्रिंसेस और prince festival, और विनर को मिलेगा एक प्राइज़। तो तुम्हें क्या मेरा पार्टनर बनना है? हाँ बिल्कुल, क्योंकि मेरे पास कोई पार्टनर नहीं है। तुम काफ़ी अच्छे हो, हम ये जीतेंगे साथ में मिलकर, बिल्कुल जीतेंगे। So you want a partner? Hey partner. तो मुझे एक पार्टनर मिल चुकी है, तो अब शायद हमें यहाँ आना है वापस। हम अभी भी रेडी हो रहे हैं, क्यों ना तुम कुछ लोगों से बात करो यहाँ पर। किससे बात करूँ? सबसे तो कर ली ज़्यादातर, जहाँ तक मेरे को लगता है। ऐश कहाँ पर है? उसकी मम्मी ने बोला था ऐश यहीं पे कहीं था। ये जगह अब तक मैंने नहीं देखी, तो जाके आते हैं। ये कौन सी जगह है? North sector. बिल, यहाँ क्या कर रहे हो? क्या तुमने डेजी को देखा है? उसने मुझे यहाँ बुलाया मिलने के लिए। मैंने तो नहीं देखा। ये लोग सब गायब कहाँ हो रहे हैं? ऐश गायब हो गया, डेजी गायब है। ये क्या है? टी एम सेवेंटी वन, पर कौन सा अटैक है हमें पता नहीं। तो एक सेकंड, ये क्या हो गया? मैं घर में घुस के वापस बाहर आता हूँ। चलो ये हट गया ये। तो यहाँ कोई है? ये दरवाज़ा बंद है। ऐश मिल गया, ऐश और डेजी भी यहाँ पर है। डेजी सॉरी, मैं यहाँ पे किसी का वेट कर रही हूँ। बिल तो वहाँ पे खड़ा है। और ऐश, हे रेड, मैंने तुम्हारी मम्मी को वहाँ देखा, वो तुम्हें ढूंढ रही है। तुम जानते हो मेरी मम्मी, मैंने उन्हें बहुत समय से नहीं देखा, तो मैं जाता हूँ उनके पास। एक सेकंड, पर इसकी मम्मी ने तो मुझे कहा था कि ये उनसे थोड़ी देर पहले ही मिला था, और ये बोल रहा है मैं काफ़ी समय से नहीं मिला। ये क्या मजाक हो रहा है? लगता है दोनों में थोड़ी कन्फ्यूजन है। कोई बात नहीं, हमारे अंदर तो कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए, वरना झमेला हो जाएगा। तो क्या आप शुरू करोगे आप ये? पर एक सेकंड में पहले थोड़ा अच्छे से देख लूँ, कोई और मिल जाए। यप, हमने सेटअप कंप्लीट कर लिया, पर क्या तुम मेरी मदद करोगे? हाँ करूँगा, और कोई चारा नहीं है मेरे पास। मैं फेस्टिवल से प्राइज़ लेना भूल गया, जो है डीडी अपग्रेड। तो तुम क्या शॉप से मेरे लिए वो ले आओगे? तो कहाँ पर है शॉप? और पहली बात, इन्हें ये फेस्टिवल शुरू करने से पहले प्राइज़ लाना चाहिए था। हेलो, हमें पोकेमॉन रेंजर और हमारा काम है पोकेमॉन को बचाना। हमने ये जगह बनाई है पोकेमॉन के रहने के लिए, जो किसी के पोकेमॉन नहीं है। तो यहाँ आप क्या कर रहे हो? यो, मैं हूँ जेडन। क्या तुम्हें वो लड़की दिख रही है? वो मेरी पार्टनर है। हा हा हा, एक सेकंड, क्या तुम्हें उसे अपना पार्टनर बनाना है? तो तुम बनना चाहते हो मेरे राइवल? हाँ, क्यों ना मैं तुम्हें कुछ दूँ, प्लसल माइनर टाइमैक्स डावाइडन में से कोई एक। तो मैं क्या लूँ? कोई एक पोकेमॉन फ्री में मिल रहा है। मैं सोच रहा हूँ मैं ले लेता हूँ प्लसल या टाइम एक्स ले लेता हूँ। तो हमें मिल गया एक टाइम एक्स। पर मैं इस लड़की से फिर भी बात करूँगा। मेरी आवाज़ पहले बहुत अच्छी थी और जब हम एक दूसरे की आवाज़ को मिला देते हैं तो एक हारमोनी बनती है, मतलब एक काफ़ी अच्छी धुन। अच्छी बात है। तो हमें एक फ्री का पोकेमॉन मिल गया। तो और कहाँ जाना है? यहाँ पे तो अंकल भी, भी दुख में बैठे हुए हैं और मेरा गला भी बैठा हुआ है थोड़ा सा। तो इस तरफ अब कुछ भी नहीं है, यहाँ से तो हम बाहर निकल जाएंगे और यहाँ पे तो कोई गेट ही नहीं है। तो कहाँ से लेना है मुझे डीडी अपग्रेड? शॉप बोला था उसने, तो उसका शायद मतलब मार्ट है। मुझे मार्ट में जाना है शायद तक। पिंक, हाँ पिंक के चेहरे को क्या हुआ? अरे मैं तो भूल ही गया था। हाँ हाँ हाँ, क्या तुम भी पार्ट लेने आई हो प्रिंसेस और prince festival में? तुम मेरी प्रिंसेस बन सकती हो। क्या तुम सचमुच चाहते हो? हाँ क्यों नहीं। रुको रुको, मुझे जाना होगा। ये तो चली गई, पर मैंने अभी पहले ही एरिका को अपना पार्टनर बना लिया है। ये रेड भी किसी से कम नहीं है। ब्लू को पार्टनर बनाया। मैं यहाँ पे आया हूँ प्राइज़ लेने। ठीक है ये लो, हमें मिल गया प्राइज़। हम सोच रहा हूँ कि यहाँ लेके भाग जाता हूँ मैं प्राइज़, पर ये गलत बात होगी। रेड तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ये नकली ब्लू आ गई, नकली ब्लू। मुझे यहाँ प्राइज़ लेने के लिए भेजा गया था। मेरे पास एक आइडिया है, क्यों ना हम दोनों भाग जाते हैं इसे लेके। मेरा आइडिया चुरा लिया इसने। क्या? नहीं, कोई बात नहीं, हम दोनों जीतेंगे और ये प्राइज़ ले लेंगे। क्या तुम ये क्या कह रही हो? तुम्ही ने मुझे कहा था कि तुम्हें अब मेरा पार्टनर नहीं बनना क्योंकि तुम्हें कोई और मिल चुका है, है कि नहीं? तुमने अभी क्या कहा? तुमने कोई और ढूंढ लिया? रेड फ्रॉम पैलेट टाउन? क्यों क्यों तुमने ऐसा क्यों किया? मैंने नहीं किया। ये तुम्हारे साथ क्या हो रहा है? मैं अब तक तुम्हारे साथ बहुत ही फ्रेंडली था। रेड फ्रॉम पैलेट टाउन, अब तुम बस देखो अब यहाँ से क्या होने वाला है, तुम पछताओगे। ये क्या हुआ यहाँ पर? मैं भी यही सोच रहा हूँ। रेड ब्लू के साथ कोई प्रॉब्लम है और ये बात मैं जानता हूँ। हमने डीडी अपग्रेड दे दिया मेयर को। Thank you. Welcome to princess and prince festival. सारे लोग इस फेस्टिवल में दो राउंड होने वाले हैं। पहला एग हंट, जिसे भी पहले वो एग मिल जाएगा वो जीत जाएगा। तो ये रहा हिंट, वो एग है एक सेल के अंदर, शेल के नीचे। तो शायद ये शेल या फिर ये कोई पोकेमॉन आ गया डुएबल, ओ लेवल 47 का, मुझे नहीं पकड़ना। तो यहाँ से निकलते हैं। तो ये हमें एग मिल चुका है, बड़ी जल्दी मिल गया।
तो हाँ हाँ मैं इन चीज़ों में काफ़ी गुड नहीं हूँ। ये गेम्स काफ़ी मुश्किल हैं, पर अब क्या किया जा सकता है? पर मुझे तो ये मिल भी चुका है। एरिका को ये कौन बताएगा कि मुझे अंडा मिल चुका है और हम ये राउंड जीत चुके हैं? या फिर ऐसा भी तो हो सकता है बहुत सारे अंडे छुपाए हों। तो मुझे लगता है आज के लिए इतना काफ़ी है। मैं आपसे मिलूँगा Pokemon Adventure red chapter के एक नए एपिसोड में। तब तक के लिए हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। बाय।